दोस्तों, आपको बता दें कि भारतीय टीम वेस्टइंडीज के खिलाफ जब अहमदाबाद में पहला वनडे मैच खेलने उतरेगी तो उससे पहले कप्तान रोहित शर्मा के सामने Playing 11 चुनने की बड़ी ज़िम्मेदारी होगी। टीम इंडिया के कई स्टार प्लेयर कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। ऐसे में वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले वनडे मैच में रोहित शर्मा चार बड़े फेरबदल कर सकते हैं। छह फरवरी को मोटेरा स्टेडियम में पहला वनडे मैच खेला जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि पहले वनडे मैच से पहले शिखर धवन, ऋतुराज गायकवाड़ कोरोना पॉजिटिव हो गए थे और वे पूरी वेस्टइंडीज सीरीज़ से बाहर हो गए हैं। वहीं स्टार ओपनर बल्लेबाज के राहुल निजी कारणों से खेल नहीं रहे हैं। ऐसे में उनकी जगह मयंक अग्रवाल को टीम में शामिल किया गया। मयंक अग्रवाल को रोहित शर्मा के साथ ओपनिंग करते हुए देखा जा सकता है। मयंक अपनी खतरनाक बल्लेबाजी के लिए फ़ेमस है। टेस्ट मैचों में मयंक ने अपनी आतिशी बैटिंग से सभी का दिल जीत लिया था। उनके इसी प्रदर्शन को देखते हुए उन्हें वनडे मैचों में मौका मिला है। ऐसे में फैंस को रोहित शर्मा के साथ नया ओपनर पार्टनर देखने को मिल सकता है। दोस्तों, शिखर धवन और ऋतुराज गायकवाड़ के अलावा श्रेयस अय्यर को कोरोना पॉजिटिव होने की वजह से नंबर चार का स्थान खाली है। रोहित शर्मा उनकी जगह ईशान किशन को टीम में शामिल कर सकते हैं। ईशान किशन बहुत ही शानदार फॉर्म में और हमेशा ही बड़ी पारी खेलने के लिए जाने जाते हैं। उनके पास गेंदों को हिट करने की गजब क्षमता है। अगर ईशान को नंबर चार पर मौका मिलता है तो वो मध्यक्रम की समस्या सुलझा सकते हैं। साउथ अफ्रीका दौरे पर भारतीय मिडिल ऑर्डर पूरी तरीके से फेल हो गया था। ऐसे में भारतीय टीम को वेस्टइंडीज से सीरीज़ जीतनी है तो रोहित शर्मा को मध्यक्रम में धुरंधर बल्लेबाज को उतारना होगा। दोस्तों, आपको बता दें कि पहले जब भारतीय टीम का टॉप ऑर्डर रन नहीं बना पाता था, तब निचले क्रम पर आकर महेंद्र सिंह धोनी अपनी करिश्माई बल्लेबाजी से टीम को जीत दिला देते थे। अब टीम इंडिया में एक ऐसा बल्लेबाज आया जो विस्फोटक बल्लेबाजी करता है। हम बात कर रहे हैं आईपीएल में पंजाब किंग्स के तरफ़ से खेलने वाले शाहरुख खान की। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि शाहरुख खान अपनी धमाकेदार बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने घरेलू क्रिकेट में ढेरों रन कूटे हैं। उनकी बल्लेबाजी देखकर विपक्षी गेंदबाज अपने दांतों तले उंगलियाँ दबा लेता है। इसके अलावा दोस्तों वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले मैच में शार्दुल ठाकुर को मौका मिल सकता है। शार्दुल अपनी गेंदबाजी और धाकड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। उनकी गेंदों को खेलना किसी के लिए भी आसान नहीं होता है। पिछले कुछ समय से वह टीम इंडिया के लिए संकट मोचन बनकर उभरे हैं। जब भी टीम को विकेट की ज़रूरत होती है, कप्तान शार्दुल ठाकुर का नंबर घुमा देते हैं। डेथ ओवर में उनकी बल्लेबाजी देखते ही बनती है। उनकी धीमी गति की गेंदों पर विकेट लेने की कला से सभी अच्छी तरह से वाकिफ है। दोस्तों, ऐसे में रोहित शर्मा इन चार खिलाड़ियों की टीम इंडिया में एंट्री करा सकते हैं। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि भारतीय टीम वेस्टइंडीज का मुकाबला जीत पाएगी या नहीं? इसका जवाब आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएगा।